नमस्कार, आप देख रहे हैं JVP Media Group News Bulletin. दादू पंती संच श्री प्रकास दाज़ी के जीवन चरितर और तपो साधना पर JVP Media Group के एंकर संपादक हरी राम किवाडा की खास रिपोर्ट. सत्यराम, सत्यराम, सत्यराम कहिए, दादू राम, दादू राम, दादू राम कहिए, चाहीं विदी राखे राम, ताहीं विदी रहिए. राम नाम की महीमा और अलक निरंजन देव की अराधना एव जगत कल्यान के लिए अवतरित संथ प्रवर्शी दादू दयाल जी महाराज भारत बूमी के दिव्य संथ हुए हैं जिनोंने वाणी की महीमा को प्रती पादित किया और मानव को सत्पत पर चनने का संदेश दिया इसी सत्पत का नाम दादू पंथ है जिसमें हजारों संथ दादू वाणी के प्रचार, प्रसार और परमार्थ में लगे हैं जेवीपी मीडिया ग्रूप नियूस बॉलेटिन के माद्यम से हम आज दादू पंथी संथ श्री प्रकाश दास जी के पेणक जीवन चरित्र और तपो साधना के बारे में बता रहे हैं राजिस्तान के बीलवाडा जिले के छोटे से गाउं में जन्मे प्रकाश दास मातर छे वर्ष की आयू में बालसंत के रूप में प्रसिद हो गए दादू दूआरा सरदान अगर बीलवाडा के संथ श्री श्री 108 श्री मोहन दास जी महाराज का सिख्षत्व ग्रहन करने वाले प्रकाश दास जी आदी शंकर अचार्य दूआरा भारत वर्ष की एकता अखंडता के लिए स्थापित चार दाम की पैदल यातरा की संतों के साथ सत्संग करते प्रकाश दास ने बड़ी सहेजिता से चार दाम की पैदल यातरा पूरी की इसके अलावा भारत ब्रह्मन करते हुए कहीं सिद स्थलों पर भी प्रकाश दास ने बजन सत्संग किया श्रीमत दादू पीट नरेणा में श्री दादू अवतरण एव प्रकाश उत्सव पर होने वाले फालगुनी मेले में अपने गुरू मोहन दास जी के साथ आते रहे हैं यहीं पर प्रसित तपोदारी संथ श्री राम पाल दास जी महराज और राम प्रसाद दास जी महराज का सानिध्य मिला जिनसे प्रभावित होकर श्री दादू दयाल आश्रम निवाई आ गये निवाई में प्रकाश दास ने सत्संग और विध्या अध्ययन किया संत्राम पाल दाज जी बड़े बाबा के रूप में और संत्राम प्रसाध जी महाराज छोटे बाबा के रूप में प्रसिध हुए श्रीमत दादू पीट के उनिस्वे आचार्य जगत गुरू श्री श्री एक हजार आट श्री हरी राम जी महाराज और बीस्वे आचार्य श्री गोपाल दास श्री महाराज का निवाई दादू आश्रम से आत्मिय लगाव रहा है प्रकाशदास निवाई के बाद एक वर्ष का विध्या अध्ययन महत बजरंगदास के सानिद्य में जैपुर भी किया प्रकाशदास जी ने परमार्थ के लिए कहीं बार मौनवरत की साधना भी की है जनकल्यान के लिए चाकसु के पास डूसरी में 41 दिन की धुनी तपी और यग्य कराए सौम्य एव सहदई प्रकाशदास जी ने नई के नात में रहने वाले दिव्यांक संत चेतन दास जी की भी खूप सेवा की वर्ष जो हजार दस में गौर अक्षक लोग देव श्रीराला बाबा दाम की वाड़ा पर रहने वाले संत श्री बंडारी धास जी के देहा वसान के बाद संत प्रकाशदास जी और संत जगत धास जी को आश्रम वैवस्था का दायत्व दिया गया तब से प्रकाश दाज जी श्री राला बाबा दाम के निर्मान और विकास के साथ सत्संग और दार्मिक कारिक्रम लगातार कर रहे हैं गौरक्षक लोगदेव श्री राला बाबा की रणभूमी किवाड़ा में संथ प्रकाश्टास जी ने वर्ष्ट 2014 में संथ श्री दादू दयाल गौशाला की शुरुवात की गौ माता की श्वास्ट्रोास में वेदों का ग्यान रे गौ माता के आसपास में रहते सबघवान रे गौ माता की महीमा को बढ़ाने और लोगदेव शी राला बाबा के गौर अक्षार्च बलिदान से प्रेनित होकर प्रकाश्टास जी ने गौश शाला चलाने का संकल्प लिया आपको बता दें की राला बाबा ने लोगदेव तेजा जी के समकालीन लगबक सवा 900 वर्ष पहले गौर अक्षा के लिए संगर्ष किया था जिसमें सैक्डो गौहरताओं को मार कर गायों को छुडाया और गौालों को सुपर्थ किया उस संगर्ष में राला बाबा का सिर कटने के बाद भी सीने में आखे निकल आई थी और यूत करते रहे आखिर में संपूर गौहरताओं को मार गिराने के बाद वीरगती को प्राप्त हुए राला बाबा की सिर्क टीवी प्रतीमा आज भी यहां मौजूद है जहां पर कहीं सिद्ध चमत्कार होते हैं राला बाब की इस रनभूमी का शेतर किवाडा बहरुपुरा और जिवली गामों के त्रिवेनी संगर पर है जिसे हम जिर्निया गौशाला के नाम से जानते हैं संथ प्रकाश दास जी ने गौश अला के निर्मान और विकास के लिए राला बाबा दाम पर हर वर्ष जेश्ट मा की अमावस्या को आयोजित होने वाले लखी मेला समारोह में गौब बक्तों का आवान किया और जन सयोग का कारवा शुरू किया जेवीपी मीडिया गुरूप की पहल पर सुवर्गिया रामदयाल सुखदेव जी की वाड़ा की पुने समिर्ती में सयोग का छोटा सा परयास किया और धीरे धीरे प्रदेश बर के माहनुभाव जुडने लगे प्रकाश दास जी के सानिध्य में होने वाले करकरमों में राला बाबा दाम पर जगत गुरू स्वामी श्री गोपाल दास जी महराज श्री मत दादू पीठा चार्य का भी पदाड़ पन हुआ है इनके साथ श्रीमत धन्ना पीठा गीश्वर जी भजरंग देवाचार्या जी महाराज, केंदरी मंतरी सीयार चौधरी, प्रोफेसर सावरलाल जाट, किसान महा पंचायत के राष्ट्री अध्यक्ष रामपाल जाट, क्रिशी मंतरी प्रभुलाल सैनी, राजिस्तान जाट महास के प्रदेश अधक्ष राजाराम मील, बीजेपी नेता सतीश पूनिया, जिला प्रमुक सत्यनारायन चौधरी, विदायक हीराल रैगर, जोच्छी अखिलेश जी समेत कहीं संत महंत और विशिष्ट जन्पदारे हैं, प्रकाश्दास जी नरेना दादू मेले में हर वर्ष अन्शेतर लगाते हैं, संत प्रकाश्दास जी के बजन सत्संग का ऐसा रस भरस्ता है कि इनके भक्ती बाव से हर कोई भक्ती मैं हो जाता है, गौसेवा के भक्ती बाव से वर्तमान में टौंक, जैपुर, नागौर, इंदौर, भीलवाडा के साथ देश-प्रदेश के सज जन जुड रहे हैं, प्रकाश्दी ने गौश आला में गोपाश्टमी पर गुरुपूर्णिमा महुत्सव और विशेश अफसरों पर बड़े सतर पर कारक्रमों का आयूजिन किया है, गाउं के वाड़ा में चार भागवत कथाएं की और प्रदेश बर में कहीं दार में का आगे बढ़ाया है, संत प्रकाश्दास जी ने जन कल्यान के लिए 14 अगस 2016 को देव बूमी उतराखंट के विबिन सित्थ तीर्थ स्तलो और हिमाले शेत्र में साधना के लिए चले गए, 16 पूर्ण मासी की साधना के बाद रविवार 5 नवंबर 2017 को किवाड़ा में संचालित संत श्री दादु दयल गोश आला में पदा रहे हैं, 16 महिने की साधना अवदी में प्रकाश जी ने दादु वानी और गुरु महिमा का समूचित प्रचार प्रसार किया, इस तपो साधना के अनुभव हम स्वय प्रकाश दाज जी के शुरी मुख से सुनें,